Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज संडे और संडे को हम डिस्कस करते हैं Weekly Current Affairs. तो आज हम 18 से लेके 14, सॉरी 8 से लेके 14 जनवरी तक के जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स रहे होंगे उनको हम समझेंगे आज, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो डेली सीए नहीं देख पाते, तो स्पेशली उन लोगों के लिए Weekly Current Affairs सेशन होता है। इसके अलावा जो बच्चे daily current affairs देखते हैं तो वो यहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। और लास्ट में एक क्विज है जिसमें 10 क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चंस का आंसर आपको करना है। और लास्ट में 2 क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, क्वेश्चन ऑफ द डे। उन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे, सही आंसर भी मैं आपको वहीं प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है। तो अगर Weekly Current Affairs का आपको पीडीएफ चाहिए है तो हमारी website पर विजिट कर लीजिएगा, तो website से आप Current Affairs का पीडीएफ ले सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी बात, आज संडे है तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि संडे को हमारा बर्निंग इशू आता है और बर्निंग इशू जो है वो Parcham वॉल्यूम 2 पर आता है, ठीक है। जो भी करंट मुद्दा चल रहा होता है हम उसमें डिटेल में डिस्कशन करते हैं, एनालिसिस करते हैं। अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं तो उस बर्निंग इशू को देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि बहुत अच्छा आंसर राइटिंग आप वहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा एक नॉर्मल अगर हम इंडियन के हिसाब से सोचें, एक भारतीय होने के हिसाब से भी आपको जो करंट मुद्दे चल रहे हैं उनके बारे में डीप एनालिसिस होना चाहिए, जिससे आप कभी आप डिस्कशन करें तो आप उस पूरे मुद्दे पे अपनी जानकारी, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकें। तो आज संडे है, संडे को Parcham वॉल्यूम 2 पे आपका बर्निंग इशू आएगा। अगर ऐसा कोई टॉपिक है जो कि करंट में चल रहा है और आप लोग चाहते हैं कि उस टॉपिक पे मैं डीप एनालिसिस करूं, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 8 से लेके 14 जनवरी तक जो भी इंपॉर्टेंट डेज रहे हैं उन डेज के बारे में, ठीक है। सो, सबसे पहले 8 जनवरी, 8 जनवरी को अर्थ रोटेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है। हम सभी को पता है कि हमारी अर्थ जो है वो सन के अराउंड रिवॉल्व भी होती है, जो कि 365 डेज एंड 6 आवर का समय लेती है। वैसे ही हमारी जो अर्थ है वो अपनी ही एक्सिस पे रोटेट भी होती है और 24 आवर्स में अपना एक रोटेशन, अपनी एक्सिस पे एक चक्कर लगाना वो पूरा करती है, जिसके कारण हमारी पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। तो याद रखेंगे, अर्थ के रोटेशन के कारण ही डे और नाइट हमारी अर्थ पे पॉसिबल हो पाते हैं। तो 8 जनवरी को अर्थ रोटेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है लियोन फौकॉल्ट की, जिन्होंने 1851 में प्रूव किया था कि अर्थ जो है वो रिवॉल्व होती है ऑन इट्स एक्सिस, ठीक है। नेक्स्ट है 9 जनवरी, बहुत इंपॉर्टेंट दिन था ये हमारे लिए, क्योंकि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस या फिर एनआरआई डे सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि आज ही के दिन मतलब नाइन्थ ऑफ जनवरी को 1915 में महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से लौटकर भारत वापस आए थे। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2003 में डिसाइड किया कि हर साल हम 9 जनवरी को एनआरआई डे या प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाएंगे। ये पूरा जो इवेंट है इसमें प्रवासी भारतीय सम्मान भी दिया जाता है, ठीक है। और हर 2 साल में एनआरआई डे हमारे देश में आयोजित किया जाता है। इस साल जो थीम डिसाइड की गई थी वो है डायस्पोरा, Reliable partner for India's progress in Amrit Kaal. तो थीम आपको याद रखनी है। कौन सा एडिशन था इस साल? तो इस साल सेवनटीन्थ नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस का एडिशन था, जो कि मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया था। मध्य प्रदेश के इंदौर में इस साल इस फेस्टिवल का या इस डे को ऑर्गेनाइज किया गया था। चीफ गेस्ट के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो नाइन्थ नंबर का, नाइन्थ जनवरी को जो हमारा एनआरआई डे था या सेवनटीन्थ नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस था, इस पे हमारे जो चीफ गेस्ट थे वो डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली थे। कौन थे? डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली। ये प्रेसिडेंट हैं रिपब्लिक ऑफ गुयाना के। ठीक है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है टेंथ जनवरी। दस जनवरी भी बहुत इंपॉर्टेंट दिन होता है। दस जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों? क्योंकि दस जनवरी को 1975 में महाराष्ट्र के नागपुर में पहली वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई थी। तो अगर आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन भी बन सकता है कि पहली वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुई थी, तो महाराष्ट्र के नागपुर में हुई थी, टेंथ ऑफ जनवरी 1975 में हुई थी। इसलिए 2006 में उस समय हमारे prime minister doctor Manmohan Singh ji थे और हमारे प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा 2006 में डिसाइड किया गया कि हर साल 10 जनवरी को हम वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट करेंगे। अब बहुत सा बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज हो सकता है कि नेशनल हिंदी डे अलग होता है। नेशनल हिंदी डे हम 14 सितंबर को सेलिब्रेट करते हैं, जबकि वर्ल्ड हिंदी डे हम 10 जनवरी को मनाते हैं। तो दो, दो, दोनों दिन अलग-अलग हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। अब वर्ल्ड हिंदी डे की थीम क्या थी? तो थीम थी Hindi traditional knowledge to the artificial intelligence. Hindi traditional knowledge to artificial intelligence world Hindi day की थीम थी। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे 11 से लेकर सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी में हमने रोड सेफ्टी वीक के रूप में सेलिब्रेट किया और रोड सेफ्टी वीक जो है वो ministry of road transport and highway के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे इलेवेंथ ऑफ जनवरी को national human trafficking awareness day celebrate किया। बेसिकली आज भी हमारे देश में, हमारे ही देश में नहीं, अलग-अलग देशों में, अलग-अलग कंट्रीज में ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, मतलब इंसानों को खरीदा और बेचा जाता है, है ना। तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में लोगों को अवेयरनेस दिलाने के लिए इलेवेंथ ऑफ जनवरी को इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। 2007 में यूनाइटेड नेशन के सीनेट ने इस रेजोल्यूशन को पास किया था। वहीं 2010 में जो यूएसए के प्रेसिडेंट थे उस समय, प्रेसिडेंट बराक ओबामा, उन्होंने इस पूरे मंथ को, जनवरी के पूरे मंथ को awareness and prevention of human trafficking के लिए डिवोट भी किया था। अगला जो दिन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, 12 जनवरी नेशनल यूथ डे। अगर आपके भाई बहन स्कूल में होंगे, जैसे कि मेरी सिस्टर स्कूल में है, तो वो स्कूल में वो सूर्य नमस्कार वगैरह करवाते हैं, तो वो सब गई थी, आप लोग ने भी देखा होगा। तो नेशनल यूथ डे 12 जनवरी, इस दिन स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है, ठीक है, उन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी को हम नेशनल यूथ डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। 1984 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डिसाइड किया गया था कि हर साल 12 जनवरी को हम नेशनल यूथ डे मनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए ट्वेंटी सिक्स एडिशन था, पहली चीज तो ये है ट्वेंटी सिक्स नंबर का एडिशन था। अगली बात थीम, विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत यहाँ पर थीम थी।
अब थर्टीन्थ ऑफ जनवरी और कहीं कहीं पे फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी पे भी, तो थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को लोहड़ी फेस्टिवल को मनाया गया। और बेसिकली लोहड़ी का जो त्यौहार है, अगर आप देखेंगे नॉर्थ इंडिया में जो पंजाब हरियाणा का रीजन है वहाँ पर मनाया जाता है। हिंदू और सिख कम्युनिटी बेसिकली इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, क्योंकि, अ, यहाँ पर जो रबी की क्रॉप का सीज़न होता है, जब रबी की क्रॉप को सोइंग करने का, उसको बोने का जो समय होता है ना, वो यहाँ पर ख़त्म होता है और सूरज जो है वो उत्ता-, उत्तरायण होना शुरू होता है। तो यहाँ पे अग्नि, अ, अग्नि मतलब, अ, बोन फायर करते हैं और, अ, भगवान सन जो है, सन गॉड है, उनको प्रे करते हैं कि आने वाला जो सीज़न है, हार्वेस्टिंग जो है वो बहुत अच्छी गुजरे। अगली बात करते हैं फोर्टीन ऑफ जनवरी को मकर संक्रांति मनाया जाता है, ठीक है, क्योंकि एंड ऑफ विंटर को शो करता है ये। उसके बाद हमारा जो सूरज है वो उत्तरायण होना शुरू होता है। अब जो मकर संक्रांति का फेस्टिवल है ना, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नाम से मनाया जाता है, ठीक है ना। तमिलनाडु में इसे पोंगल कहते हैं, तो आप लोगों ने देखा होगा कि चौदह जनवरी को पोंगल का त्यौहार भी मनाया गया, तो तमिलनाडु में इसे पोंगल कहते हैं। महाराष्ट्र और गोवा का जो रीजन है, आप कह सकते हैं जो कोंकण रीजन है बेसिकली, वहां पर इसे हल्दी कुमकुम या माघी संक्रांत के नाम से जानते हैं, ठीक है। यूपी और गुजरात में इस फेस्टिवल को उत्तरायण या खिचड़ी के नाम से जानते हैं। उड़ीसा में इस फेस्टिवल को मकर चौला के नाम से जाना जाता है। तो अलग-अलग रीजन में आप इसे अलग-अलग नाम से जानेंगे। असम के लोग इसे माघ बिहू या फिर भोगली बिहू के नाम से सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो मकर संक्रांति आप इस पूरी लिस्ट को याद कर सकते हैं कि किस रीजन में इस पूरे फेस्टिवल को किस नाम से सेलिब्रेट किया जाता है। वहीं 1989 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया था कि मकर संक्रांति का जो फेस्टिवल है ना, हम इस दिन इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल की शुरुआत करेंगे। तो इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल की शुरुआत भी अहमदाबाद में कर दी गई है, ओके है। और इस साल का जो इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल है वो बहुत खास है। क्यों खास है? क्योंकि जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है भारत और जी ट्वेंटी के डेलीगेट्स को भी इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल में इनविटेशन भेजा गया है, तो वो लोग भी, डेलीगेट्स भी इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल में शामिल हुए थे। तो इसलिए इस साल का इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल अपने आप में बहुत अहम है, बहुत खास है। ओके, तो ये हमारे पूरे इंपॉर्टेंट डेज थे, जो भी, अ, डिस्कशन करना था हमने करा। आइए हम पूरी न्यूज़ को यहाँ पर, पूरे हफ्ते की न्यूज़ को हम यहाँ पे शॉर्ट में समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि डिटेल में तो ऑलरेडी मैंने समझाया हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं हम सुरिंदर चावला। सुरिंदर चावला जी को पेटीएम पेमेंट बैंक का सीईओ अपॉइंट किया गया है। आरबीआई के द्वारा अप्रूवल दिया गया और आरबीआई के अप्रूवल के बाद पेटीएम पेमेंट बैंक का सीईओ सुरिंदर चावला को बनाया गया। इन्होंने सतीश कुमार गुप्ता को रिप्लेस किया है, ठीक। चलिए अगले पर्सन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा जैसे हमारी लोकसभा होती है और लोकसभा में एक स्पीकर होते हैं, और अभी हमारे जो स्पीकर है लोकसभा में वो ओम बिरला जी हैं। इस बारे में आपको जानकारी होगी, कोटा राजस्थान उनकी, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसी है। वैसे ही जो यूएसए है, यूएसए हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में भी इनका एक स्पीकर होता है। तो यहाँ पे केविन मैकार्थी को चुना गया है नया speaker of the US house of representative, ठीक है। रिपब्लिकन पार्टी से ये बिलोंग करते हैं केविन मैकार्थी, इन्हें अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके।
नेक्स्ट बात करते हैं सानिया मिर्ज़ा। इन सभी को आप लोग जानते हैं, एक प्रोफेशनल टेनिस खिलाड़ी हैं और इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया है इंटरनेशनल टेनिस से ये रिटायरमेंट ले रही हैं, संन्यास ले रही हैं। और कब लेंगी? फरवरी में। फरवरी में जो है वो W T A thousand event Dubai में आयोजित किया जाना है, वो इवेंट खेलने के बाद ये रिटायरमेंट ले लेंगी। लेकिन इन्होंने पहले ही रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है कि सा-, अ, हम अगले महीने जो है वो प्रोफेशनल टेनिस से रिटायरमेंट लेंगे। अब खास बात पता है सानिया मिर्ज़ा की क्या है, इन्होंने छः ग्रैंड स्लैम जीते हैं, ठीक है, छः इन्होंने ग्रैंड स्लैम जीते हैं। और पहला जो इनका, अ, first W T A single title इन्होंने 2005 में जीता था, ओके, और कई सारे मिक्स्ड इवेंट को भी इन्होंने जीता है। अगली पर्सन है जो कि ऑस्ट्रेलियन, फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर हैं, जिनका नाम है बेलिंडा क्लार्क। ये पहली वीमेन क्रिकेटर बन गई हैं जिनका एक ब्रोंज स्टैच्यू कास्ट किया गया है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो याद रखेंगे, पहली महिला क्रिकेटर जिनका नाम है बेलिंडा क्लार्क, इनका स्टैच्यू कास्ट किया गया है सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में। और ये किस देश की हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। Next, national men's boxing championship 2022। तो नेशनल मेंस बॉक्सिंग चैंपियनशिप का ये छठवां एडिशन था जो कि हिसार हरियाणा में किया गया। कहाँ पर हुआ था? हिसार हरियाणा में किया गया, जिसमें सर्विसेज की टीम टॉप पर रही है, सेकंड नंबर पे रेलवे की टीम है और थर्ड नंबर पे पंजाब की टीम रही है। अगर हम सर्विसेज की बात करते हैं तो सर्विसेज ने छह गोल्ड, सिक्स गोल्ड, वन सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज मेडल को जीता था। वहीं रेलवे की टीम सेकंड प्लेस पे है जिन्होंने दो गोल्ड, तीन सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल को जीता है। और पंजाब की जो टीम है वो तीसरे नंबर पे है जिसने एक गोल्ड, दो सिल्वर और छह ब्रॉन्ज मेडल को जीता है। तो आपको क्या क्या याद रखना है? सबसे पहले आपको याद रखना है कि नेशनल मेंस बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ हुई? हिसार हरियाणा में हुई। कौन सा एडिशन था? तो छठवां एडिशन था। और टॉप पे कौन था? तो सर्विसेज थी। ये तीन बातें भर आपको याद रखनी है। चलिए अब ये कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। और एक बहुत बड़े से ग्राउंड में आपको देख सकते हैं खड़े हुए हैं। और ये जो ग्राउंड है ना, ये हॉकी का ग्राउंड है, ठीक है, जिसका नाम है Birsa Munda hockey stadium, Birsa Munda hockey stadium. हम सभी को पता है जो F I H men's hockey world cup हो रहा है, इस साल भारत इसको होस्ट कर रहा है। और भारत का भी कौन सा स्टेट है? भारत का भी जो उड़ीसा राज्य है वो F I H men's world cup, hockey world cup को आयोजित कर रहा है। तो उड़ीसा के दो अलग-अलग स्टेडियम में ये वर्ल्ड कप खेला जाएगा, एक कलंगा, कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर का और बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम जो कि राउरकेला में बनाया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक, वो इनॉग्रेट कर रहे हैं Birsa Munda international hockey stadium को राउरकेला में, जहां पर F I H men's hockey world cup खेला जाएगा। पहला जो मैच हुआ था वो स्पेन और इंडिया के बीच में हुआ था। सभी लोगों ने उस मैच के बारे में सुना होगा, बहुत से स्टूडेंट ने देखा भी होगा। इंडिया का काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा है और इंडिया 2-0 से इस पहले मैच को जो स्पेन के साथ हुआ था वो जीत गई है। अगला मैच जो है वो इंग्लैंड के साथ इंडिया की टीम खेलेगी।
नेक्स्ट है India surpasses Japan become third largest auto market globally. तो यहाँ पे इंडिया जापान को पीछे छोड़ दिया है और इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट ऑटो मार्केट बन चुकी है। फर्स्ट नंबर पे आप देखेंगे तो चाइना का नंबर है, सेकंड नंबर पे आप पाएंगे यूएसए है और थर्ड नंबर पे पहुंच गई है इंडिया। इसका ये मतलब हुआ कि फोर्थ नंबर पे किसकी रैंकिंग आती है, जापान की रैंकिंग आती है। ठीक है, तो इंडिया जो है भारत जापान को पछाड़कर विश्व स्तर पर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार यहाँ पर बन गया है। ठीक है, भारत में जो टोटल सेल हुई है न्यू व्हीकल्स के, नए वाहनों की, वो 4.25 मिलियन यूनिट की हुई है। वहीं जापान में 4.2 मिलियन हुआ है। सबसे बड़ी इंडिया की जो कार मेकर कंपनी बनकर आई है वो कौन सी आई है, मारुति सुजुकी आई है। चलिए अगली बात करते हैं, first G twenty meeting to take place in a Pondicherry on January 31। तो पहली जी ट्वेंटी की जो मीटिंग हो रही है, कंडक्ट कराई जा रही है, वो पौंडीचेरी में कराई जा रही है जनवरी 31 में। और पौंडीचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन है, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है। ठीक है, वहीं कोलकाता जो है वो पहली meeting global partnership for financial inclusion पर होस्ट करेगा। आप देख सकते हैं कि पौंडीचेरी हमारे देश की एक यूनियन टेरिटरी है और एकमात्र ऐसी यूनियन टेरिटरी है जो तीन अलग-अलग स्टेट में है। तीन अलग-अलग स्टेट में कैसे है, तो आप देखेंगे पौंडीचेरी का एक हिस्सा है यनम, ठीक है, दूसरा हिस्सा आप देखेंगे करई कैनाल है और तीसरा हिस्सा है माहे। माहे आपको केरला में देखने को मिलेगा, करई कैनाल आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगा, वहीं यनम जो है वो आंध्र प्रदेश में है। इसका ये मतलब होता है कि तो पुदुचेरी या पौंडीचेरी जो आपकी यूनियन टेरिटरी है वो आंध्र प्रदेश, केरला और तमिलनाडु तीन अलग-अलग राज्यों में फैली हुई है। Bihar government begin caste survey in state. तो बिहार सरकार के द्वारा राज्य में जाति सर्वेक्षण कराया गया है। आप लोग ने देखा होगा या सुना होगा कि हमारे देश में जो सेंसस होती है, जनगणना होती है, तो हमारे देश में कास्ट बेस्ड सेंसस जो है वो शुरू की गई थी। ठीक है, नाइनटीन फिफ्टीन वन के बाद आसपास जो है वो शुरू की गई थी। लेकिन हमारे देश में जो नाइनटीन इलेवन के पास कास्ट सेंसस शुरू की गई थी, लेकिन हमारे देश में जो कास्ट सेंसस होती है उसमें एसटी और एससी के लिए होती है। कभी भी आपने देखा होगा कि ओबीसी का कोई डेटा हमारे पास नहीं है। मंडल कमीशन जो बना था, मंडल कमीशन कहता था कि पूरे भारत में लगभग 52% जो है वो ओबीसी की पॉपुलेशन है, ऐसा मंडल कमीशन का कहना था। लेकिन एक्चुअली डेटा कितना है वो हमारे पास नहीं है, क्योंकि कभी भी जो सेंसस हुई है उसमें ओबीसी के लिए कोई अलग से डेटा नहीं प्रकाशित किया गया, एससी और एसटी कम्युनिटी के लिए किया गया है। इसलिए बिहार सरकार के द्वारा यहाँ पे कास्ट सर्वे अपने स्टेट में कराया जा रहा है, जिसमें सब कास्ट के अकॉर्डिंग नहीं, कास्ट सर्वे तो आप करेंगे लेकिन सब कास्ट आप उसमें इंक्लूड ना करते हुए आप उनकी इकोनॉमिक स्टेटस को यहाँ पर समझेंगे और इकोनॉमिक स्टेटस के हिसाब से आप यहाँ पे कास्ट सर्वे कीजिए, जिससे एक हमको प्रॉपर मेजरमेंट मिल जाएगा कि हमारे देश में ऐसे, हमारे राज्य में ऐसे कितने लोग हैं अदर बैकवर्ड क्लासेस के जो कि फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है या वीकर सेक्शन में आते हैं, और उस तरीके से फिर हम स्कीम बनाएं यहाँ पर और उन क्लासेस के अपलिफ्टमेंट का काम किया जा सके। ये जो पूरी सेंसस चल रही है बिहार में, ये थर्टी फर्स्ट मई 2023 तक चलेगी और इस पूरी सेंसस को, इस पूरी जन, जनगणना को करने के लिए कंटिजेंसी फंड, कंटिजेंसी फंड क्या होता है? संचित निधि होती है। देखो, एक भारत सरकार का संचित निधि होता है और एक राज्य सरकार की भी कंटिजेंसी फंड होती है। तो गवर्नमेंट ऑफ बिहार के द्वारा 500 करोड़ रुपीस उनकी कंटिजेंसी फंड से दिया गया है इस सर्वे को कंडक्ट कराने के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं, India to virtually host voice of global south summit. यहाँ पर देखेंगे भारत जो है voice of global south summit को वर्चुअली होस्ट कर रहा है। यहाँ पर जो सदर्न, सदर्न वर्ल्ड है, आपका जो साउथ में जो सारे देश हैं, उन सारे देशों के डेलीगेट्स को यहाँ पे बुलाया गया है। लगभग 120 कम, अ, कंट्रीज के जो डेलीगेट्स हैं उनको यहाँ पर इन्वाइट किया गया है, ठीक है। और ये पूरा जो समिट है वो 12 से लेकर 13 जनवरी तक आयोजित किया गया है, voice of global south summit virtually, जिसकी थीम है unity of voice, unity of purpose, unity of voice, unity of purpose, ठीक है। एजेंडा क्या है? यूथ को भी शामिल करना है और साउथ जो है, साउथ के जो कंट्रीज हैं वो डेवलपिंग नेशन, मतलब कैसे काम करना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को, गोल को अचीव करने के लिए क्या काम करना चाहिए, क्योंकि जो डेवलप्ड नेशन है वो ऑलरेडी काम कर चुके हैं, अब हमें किस रास्ते में जाके काम करना चाहिए, तो उन सभी मुद्दों पर डिस्कशन करने के लिए voice of global south summit का आयोजन किया जा रहा है। यहाँ से क्वेश्चन देखिएगा आपके किसी ना किसी सेट में बना है और छप चुका है, आप ये मान के चलिएगा, क्योंकि अपने आप में ये बहुत बड़ा समिट है। 26 नेशनल यूथ फेस्टिवल पहली बार वाई ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है Bharat. For the first time Y twenty को, यूथ ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है भारत। 26 नेशनल यूथ फेस्टिवल 2023, जिसकी थीम है विकसित युवा विकसित भारत। 12 से 16 जनवरी तक ये पूरा फेस्टिवल रन होना है। कहाँ पर? हुबली, धारवाड़, कर्नाटका रीजन में, ठीक है। इतनी चीजें, तो यही चीजें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। नेक्स्ट है list of cities where women to work safely survey. तो यहाँ पर उन शहरों की सूची बताई गई है जहाँ पर महिलाएँ सुरक्षित रूप से काम कर सकती हैं। तो लगभग 200, अ, कंपनीज का, 300 कंपनीज का अलग-अलग सिटीज़ में, one one city, one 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 cities में सर्वे कंडक्ट कराया गया अवतार ग्रुप के द्वारा, और इस डेटा को कलेक्ट किया गया कि कौन सी कंपनी का एनवायरनमेंट कैसा है, वहाँ पर क्राइम रिकॉर्ड कैसे हैं, ठीक है ना। आपका जो ministry of women and child development की जो एनुअल रिपोर्ट आती है उसका डेटा यहाँ पे कलेक्ट किया गया। तो अलग-अलग एनजीओ, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट की वेबसाइट से डेटा कलेक्ट करने के बाद ये सर्वे कंप्लीट हुआ है। इसमें अगर हम बात करते हैं लार्ज सिटीज़ के बारे में जहाँ पे पॉपुलेशन मोर देन 10 लाख है, उनमें देखेंगे तो सबसे अच्छे प्लेसेस वर्किंग, अ, के लिए, वीमेन, अ, के वर्क के लिए बताए गए हैं चेन्नई, पुणे, बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई और अहमदाबाद। अगर वहीं हम सिटीज़ के बारे में बात करते हैं जहाँ की पॉपुलेशन 10 लाख से कम है, तो आप देखेंगे त्रिची, बेलूर, ईरोड, सेलम और त्रिपुर, पुदुचेरी इसके बाद, ठीक है।
World first vaccine for bees in USA. तो यूएसए के द्वारा मधुमक्खियों के लिए पहली वैक्सीन तैयार की गई है। हम सभी लोग जानते हैं कि मधुमक्खियां या बीज जो होती है वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए और ह्यूमन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ह्यूमन के सर्वाइवल के लिए जो है मधुमक्खियां बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि मधुमक्खियां ही हैं जो पॉलिनेशन करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बैक्टीरियल इफेक्ट जो है वो बीज पर भी होता है। तो बैक्टीरिया से होने वाली एक डिसीज देखी जा रही थी बीज में, जिस, जिसका नाम है फॉल ब्रूड। क्या डिसीज का नाम है? फाउल ब्रूड इस डिसीज का नाम है, जो कि बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। ये देखी जा रही थी बीज में, इसलिए यूएसए के द्वारा अप्रूवल दिया गया और वर्ल्ड की पहली वैक्सीन बीज के लिए यूएसए तैयार कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, हम बात करने वाले हैं fifteenth edition of Jaipur international film festival के बारे में। ये सिक्स ऑफ जनवरी से टेंथ ऑफ जनवरी के बीच में जयपुर में आयोजित किया गया था और जयपुर जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है ये 2009 में शुरू किया गया था। तो इस fifteenth edition of Jaipur international film festival में life time achievement award director and actor Aparna Sen को दिया गया है। तो director and actor Aparna Sen जो है उन्हें life time achievement award Jaipur film, uh, fest में दिया गया है। इनकी जो पहली फिल्म थी या इन्होंने जिस फिल्म से डेब्यू किया था वो 1961 में आई थी, जिसका नाम था तीन कन्या। चलिए अगली बात कर लेते हैं हमारे देश के former chief justice of India Ranjan Gogoi ji के बारे में। रंजन गोगोई जी की एक पुस्तक है जिसका नाम है जस्टिस फॉर द जज, जस्टिस फॉर द जज, जो कि ऑटोबायोग्राफी मतलब आत्मकथा है रंजन गोगोई जी की। आप इस बुक को याद रखेंगे। रिसेंटली रंजन गोगोई जी के द्वारा एक बुक को लॉन्च किया गया है, एक बुक को रिलीज किया गया है जिसका नाम है चीफ मिनिस्टर डायरी नंबर 1। इसमें असम के जो चीफ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा, उनका पूरे फर्स्ट ईयर में क्या उन्होंने, अ, काम किया है, किस तरीके से काम किया है, वो सारी बातें इस बुक में मेंशन की गई हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे चीफ मिनिस्टर डायरी नंबर 1 किसने लॉन्च की है, रंजन गोगोई के द्वारा लॉन्च की गई है। अगली बात करते हैं अभी प्रेजेंट हमारे सीजेआई, वर्तमान में हमारे देश के जो है वो फिफ्टीथ नंबर के, पचासवें नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, डी वाई चंद्रचूड़ है। इन्हें recently award for global leadership दिया गया है। इन्होंने लॉ के सेक्टर में, लॉ के प्रोफेशन में या लीगल का जो प्रोफेशनल में काम वो करते हैं, तो वर्ल्ड के लेवल पे और भारत के लेवल पे इन्होंने जो कंट्रीब्यूशन किया है, इसलिए इन्हें अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप दिया गया है। और ये अवार्ड इन्हें हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर के द्वारा दिया गया है doctor, uh, sorry, justice D Y Chandrachud को। अगली बात करेंगे हम अनाहत सिंह के बारे में। अनाहत सिंह, तो डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा कि अनाहत सिंह का रिलेशन किस स्पोर्ट्स से है, तो अनाहत सिंह जो है वो स्क्वॉश खेलती है, ठीक है। तो Anahat Singh wins girls under 15 squash title at 2023 British junior open. तो 2023 British junior open Birmingham UK में आयोजित किया गया था 4 से लेकर एट्थ ऑफ जनवरी के बीच में। इसमें इन्होंने इजिप्ट की सोहिला हाजिम को डिफीट किया है और अनाहत सिंह जीत गई हैं गर्ल्स अंडर 15 स्क्वॉश टाइटल को। अनाहत सिंह जो है वो नई दिल्ली से बिलोंग करती हैं।
अगले हमारे क्रिकेटर जिनका नाम है सूर्य कुमार यादव, ठीक है, फास्टेस्ट प्लेयर बन गए हैं to reach 1500 T twenty international run in the term of ball faced. तो इन्होंने बेसिकली क्या किया है, इन्होंने 843 बॉल्स पर 1500 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाया है जो कि फास्टेस्ट है। तो इसलिए बोला जा रहा है कि Surya Kumar Yadav become the fastest player to reach 1500 run in T twenty international, ठीक है। अब यहाँ पर जो फास्टेस्ट रन होते हैं वो दो कैटेगरी में होते हैं, तो आपने जितनी बॉल फेस की है उस हिसाब से, या आप जितनी इनिंग्स में उन रन्स को बना पाए हैं। तो इनिंग्स के हिसाब से इनकी रैंकिंग थर्ड नंबर पे है, लेकिन बॉल फेस के हिसाब से इनकी रैंकिंग जो है वो फर्स्ट नंबर पे है। अगले पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं और ये पर्सन इंपॉर्टेंट है। अगर आप, अ, अपने अलग स्टेट पीएससी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो यूपी, वेस्ट बंगाल, इन सब राज्यों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Kesari Nath Tripathi, former West Bengal governor passed away. तो केसरीनाथ त्रिपाठी जी जो कि वेस्ट बंगाल के गवर्नर के रूप में भी काम किया है इन्होंने 2014 से 2019 तक, इनका निधन प्रयागराज उत्तर प्रदेश में 88 की उम्र में हो गया है। इसके पहले ये यूपी लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर भी थे। यूपी की जो विधानसभा है ना, उसके स्पीकर के रूप में इन्होंने काम किया। इसके अलावा बिहार, मेघालय और मिजोरम के गवर्नर के रूप में भी इन्होंने काम किया है और एडवोकेट थे ये इलाहाबाद हाई COURT में, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि किन किन राज्यों के केसरीनाथ त्रिपाठी जी गवर्नर के रूप में काम कर चुके थे। तो वेस्ट बंगाल हो गया, बिहार, मेघालय और मिजोरम। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर के रूप में इन्होंने काम किया है। इनकी कुछ बुक्स भी हैं, the age of beings and destination Jesus, ठीक है। अगली बात करते हैं पांडुलिपि के बारे में, जिसको हम मैन्युस्क्रिप्ट के नाम से जानते हैं, और ये कहलाती है पांडुलिपि। आपको पता है ना, पहले जब कागज वगैरह नहीं चलते थे तो आपके ताड़ के पत्ते या जो पाम लीफ होती थी उसमें मैसेज लिख के, संदेश को लिख के राजा महाराजा भेजा करते थे, राइट। तो यहाँ पे वर्ल्ड का पहला museum of palm leaf manuscript को सेटअप किया गया है तिरुवनंतपुरम केरला में। ये वर्ल्ड का अपने आप में पहला है। त्रावणकोर का जो किंगडम था, त्रावणकोर के राजा ने किस तरीके से डच के अगेंस्ट फाइट की थी और उनके समय का वाटर मैनेजमेंट सिस्टम कैसा था, किस तरीके से सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहे थे, अ, क्या सोशल कल्चर था उस समय, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर स्टोर करके रखी गई हैं, ठीक है। तो ये अपने तरीके का वर्ल्ड का पहला पाम, पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट तैयार किया गया है। नेक्स्ट है, जैसा कि मैंने बताया था, इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल, इसकी शुरुआत गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल जी के द्वारा की गई है। एटीन्थ ऑफ जनवरी से लेके फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी तक इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया अहमदाबाद में, ठीक है। जिसकी थीम आपको पता होनी चाहिए, one earth one family one future, one earth one family और वन फ्यूचर इसकी थीम थी, ठीक है। दो साल के गैप के बाद ये फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा था क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते दो साल तक ये फेस्टिवल नहीं हुआ था।
नेक्स्ट है military tattoo and tribe dance festival. ये जो फेस्टिवल है ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया। कहाँ पर? नई दिल्ली में। आप सभी को मैं बता दूं, रिपब्लिक डे का जो कार्यक्रम होता है ना, गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को हम मनाते हैं, हमेशा से क्या होता था, जो रिपब्लिक डे का कार्यक्रम शुरू होता था वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी से शुरू होता था, लेकिन पहली बार for the first time Republic Day का जो प्रोग्राम है वो twenty third Feb-, twenty third January से शुरू होने जा रहा है। Republic Day celebration 2023 for the first time जो है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी से शुरू हो रहा है नई दिल्ली में, और उसी के क्रम में military tattoo and tribe dance festival का आयोजन किया गया। और पराक्रम दिवस भी जो है वो 23 जनवरी को होता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की याद में। नेक्स्ट है, ये है अमित शाह जी और ये पहुंच गए हैं कहाँ पे? मणिपुर। और मणिपुर जहाँ से एंशिएंट पोलो की शुरुआत हुई थी, आज हम मॉडर्न पोलो के खेलते हैं या देखा होगा आपने घोड़े पे बैठकर एक व्यक्ति जो है वो पोलो का गेम खेलता है, तो एंशिएंट समय में जो पोलो की शुरुआत हुई थी वो मणिपुर से हुई थी। तो अमित शाह जी के द्वारा मॉर्जिंग पोलो का स्टैचू मणिपुर में लॉन्च किया गया। मॉर्जिंग पोलो का स्टैचू कहाँ पे लॉन्च किया गया? मणिपुर में इसको लॉन्च किया गया। लगभग 122 फीट का ये हाई स्टैचू है, ठीक है। इसको हम सगोल कागजी के नाम से जानते हैं। सगोल कागजी मतलब एंशिएंट पोलो, पोलो के जिस गेम को आज मणिपुर में जो खेलते हैं वो सागोल कागजी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है Khelo India national women kho kho league set to take place in Punjab. तो जो Khelo India national women kho kho league है उसकी शुरुआत कहाँ पे हो रही है? पंजाब की चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में हो रही है, टेंथ ऑफ जनवरी से थर्टींथ ऑफ जनवरी के बीच में, ठीक है। इसको खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा खेला जाता है और इसका जो जूनियर इवेंट होगा, मतलब जूनियर और सब जूनियर कैटेगरी जो होगी वो कहाँ पे खेली जाएगी? वो रांची में खेली जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है PM launch aspirational block programme. तो पीएम के द्वारा एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम की शुरुआत की गई। आप देख सकते हैं इस इमेज में second national conference of chief secretaries, तो मुख्य सचिवों का द्वितीय राष्ट्रीय सम्मेलन 5 से लेकर 7 जनवरी को आयोजित किया गया था नई दिल्ली में, ठीक है। और इसमें शामिल हुए थे प्राइम मिनिस्टर मोदी और उनके द्वारा यहाँ पर एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम की शुरुआत की गई है। किस लिए? जो, जो डिस्ट्रिक्ट्स है, जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स है और जो प्रॉपरली डेवलप नहीं हुई है, तो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स को डेवलप करने के लिए इस प्रोग्राम की शुरुआत की गई है। इतनी चीज़ें क्लियर हैं। इसके पहले एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑलरेडी हमारे देश में, मतलब ब्लॉक प्रोग्राम ऑलरेडी हमारे देश में रन हो रहा था, 2018 में इसकी शुरुआत की गई थी। इसके अंतर्गत 15 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी हैं अलग-अलग स्टेट की जो बैकवर्ड है, जहाँ प्रॉपरली डेवलपमेंट नहीं हुआ है, सीवेज प्रॉब्लम्स होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो उनको डेवलपमेंट करने का काम यहाँ पर किया जाएगा। <coughs> नेक्स्ट है इंडिया की G T, G D P, N S O। NSO क्या होता है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस होता है। तो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है और एडवांस एस्टिमेशन किया गया है कि भारत की जीडीपी 2022-23 के लिए 7% रहेगी, ठीक है। और इस रिपोर्ट को ministry of statistics and programme के द्वारा इंप्लीमेंट किया गया था और भारत की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए अकॉर्डिंग टू द एनएसओ सेवन परसेंट रहेगी। वहीं अगर हम बात करते हैं वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक ने भारत की जीडीपी जो है वो six point eight sorry six point nine percent project की थी। अगर हम बात करेंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक की, तो उन्होंने सात परसेंट एज्यूम की थी कि भारत की जीडीपी फाइनेंशियल ट्वेंटी थ्री में सेवन परसेंट रहेगी। अगली जानकारी है ग्रीन बॉन्ड्स को लेके। तो देखिए ग्रीन बॉन्ड्स क्या होते हैं, तो ग्रीन बॉन्ड्स वो बॉन्ड्स होते हैं जिसके ज़रिए गवर्नमेंट पैसा इकट्ठा करती है और उस पैसे को इन्वेस्ट करती है ग्रीन प्रोजेक्ट में। आपको ग्रीन एयरपोर्ट बनाना है, ग्रीन बिल्डिंग बनानी है, रिन्यूएबल एनर्जी पे काम करना है, कोई सोलर प्लांट लगाना है, विंड मिल लगानी है, मतलब आपको ऐसा कोई काम करना है एनवायरनमेंट को फोकस करते हुए अगर आपको कोई प्रोजेक्ट बनाना है तो उसके लिए फंड इकट्ठा करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा ग्रीन बॉन्ड इशू किए जाते हैं। बात समझ में आ रही है इतनी चीज़ें? तो इसमें एक इशूअर होता है जो कि ग्रीन बॉन्ड को इशू करता है और फंड को इकट्ठा करेगा जिससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सके। इशू करने के लिए यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स होते हैं यहाँ पर एक टोकन को वो लेते हैं और इन्वेस्टर इसमें फंड डालते हैं और बदले में इन्वेस्टर को एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर दिया जाता है। तो इस तरीके से ग्रीन बॉन्ड काम करता है। तो आरबीआई यहाँ पर दो अलग-अलग बैचेस में 8000 करोड़ रुपीस के ग्रीन बॉन्ड इशू करेगा। तो ये green bond twenty fifth of January और 9 फरवरी को लॉन्च होंगे। 25 जनवरी को आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार करोड़ रुपए और 9 फरवरी को भी 8,000 करोड़ रुपए, तो टोटल 16,000 करोड़ रुपीस के ग्रीन बॉन्ड आरबीआई इशू करेगा। ठीक है, नेक्स्ट है government extends RBI deputy governor Michael Debabrata Patra tenure by the one year. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा माइकल देवव्रत पात्रा जो कि आरबीआई के डिप्टी गवर्नर थे, इनका टेन्योर एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के भी मेंबर रहे हैं। आरबीआई जो है उसमें एक एक आपका आरबीआई का गवर्नर होता है और उसकी मदद करने के लिए चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। चार डिप्टी गवर्नर कौन-कौन से हैं? तो ये तो माइकल देवव्रत पात्रा हो गए जिनका टेन्योर एक, एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। अगले हैं एम के जैन, एम के जैन के अलावा एम राजेश्वर राव और टी रविशंकर। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे Meta appoint Vikas Purohit as a director of global business group India. तो मेटा के द्वारा विकास पुरोहित को director of global business group India के लिए अपॉइंट किया है। ठीक है, इसके पहले ये टाटा सी एल I Q में as a C E O serve कर रहे थे। अगले पर्सन बहुत खास है, उनके बारे में हम बात करते हैं। कश्मीर के पहले पर्सन जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था और उनका नाम था रहमान राही, जिनका निधन हो गया है। तो रहमान राही आप कहेंगे कि पोएट थे, कश्मीरी पोएट थे, कश्मीरी भाषाओं में इन्होंने, कश्मीरी भाषा में इन्होंने कविताओं को भी लिखा है और कश्मीर के पहले व्यक्ति थे रहमान राही जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था। इन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड जो है वो 2007 में दिया गया था और इनकी जो रचना थी उसका नाम था शिहा रूद ई जायरान मंस, इस रचना के लिए इन्हें दिया गया था। इसके अलावा 1961 में इन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड भी दिया गया था और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2000 में इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी दिया जा चुका था। ठीक है, तो आप इन पर्सन के बारे में याद रखेंगे। ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में बात करते हैं तो ज्ञानपीठ अवार्ड की शुरुआत 1961 में हुई थी और पहली बार ज्ञानपीठ अवार्ड 1965 में डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे। ठीक है, अगर 57 नंबर के ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में बात करते हैं तो 57 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड कोंकणी नोबेलिस्ट दामोदर मौजू को दिया गया है। वहीं 56 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड जो है वो असमी पोएट नीलमणि फूकन को दिया गया है। अगली बुक के बारे में बात करते हैं जिस बुक को संजीव सन्याल ने लिखा है। संजीव सन्याल एक हिस्टोरियन के साथ साथ एक इकोनॉमिस्ट भी हैं और उन्होंने रिसेंटली एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है Revolutionaries, the other stories of the other story of how India won its freedom. इसके अलावा इनके द्वारा कई सारी पुस्तकों को भी लिखा गया है जैसे कि land of the seven rivers. ठीक है, तो ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन भी चुका है पहले। <clears throat> अगली बात करते हैं एम एस धोनी के द्वारा रिसेंटली एक पुस्तक रिलीज की गई है, ऑटोबायोग्राफी ऑफ प्रोफेसर के के अब्दुल गफ्फार। तो महेंद्र सिंह धोनी जी के द्वारा प्रोफेसर के के अब्दुल गफ्फार जी की आत्मकथा जिसका नाम है निजान साक्षी, इस पुस्तक को रिलीज किया गया है जिसमें प्रोफेसर, अ, के के अब्दुल गफ्फार जी की, अ, ऑटोबायोग्राफी, इनकी पूरी आत्मकथा यहाँ पे बताई गई है। नेक्स्ट है Chetan Sharma continue as a chairman of BCCI senior selection committee. Recently मैंने आपको बताया था बीसीसीआई के द्वारा दो अलग-अलग रूल इंट्रोड्यूस किए गए हैं अगले आने वाले जो टेस्ट मैच है, टी ट्वेंटी है या ओडीआई में टीम सिलेक्शन के लिए, जिनमें से एक मैच काफ़ी सुर्खियों में था जिसका नाम था योयो मैच। ठीक है ना, तो चेतन शर्मा बीसीसीआई की इस, अ, जो सिलेक्शन कमेटी है उसके चेयरमैन रहेंगे फॉर द, अ, ठीक है, इसके अलावा पांच और मेंबर रहेंगे इस कमेटी में और ये पूरा बोर्ड जो है वो मिलके, अ, आने वाले प्लेयर्स, आने वाले जो स्पोर्ट्स है या सीरीज है उसके लिए मेंबर्स का या स्पोर्ट्स पर्सन का सिलेक्शन करेगा। बीसीसीआई के जो सेक्रेटरी हैं वो जय शाह हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर, ये हैं हमारे union minister of science and technology doctor Jitendra Singh. इन्होंने नेशनल साइंस डे की थीम लॉन्च की है। हम सभी को पता है कि एटीन, ट्वेंटी एट ऑफ फेब, 28 फरवरी को हर साल हम नेशनल साइंस डे मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 28 फरवरी को, आ, मतलब रमन इफेक्ट की डिस्कवरी जो है वो सीवी रमन ने की थी और 1930 में उन्हें जो है वो नोबेल प्राइज़ दिया गया था, इसलिए उनकी याद में 28 फरवरी को हम नेशनल साइंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। और इस साल की जो थीम डिसाइड की गई है वो थीम, थीम डिसाइड की गई है global science for global wellbeing, global science for global wellbeing. Clear है इतनी चीज़ें? चलिए अगली बात करते हैं।
Which company has launch low smoke superior kerosene oil for the Indian Army in Jammu? तो किस कंपनी के द्वारा low smoke superior kerosene oil को लॉन्च किया गया है इंडियन आर्मी के लिए जम्मू में? क्योंकि आप जैसे जैसे ऊंचाई पे जाते हो, ऊंचाई में हमें पता है ऑक्सीजन लेवल कम होता जाता है और किसी भी फ्यूल को बर्न होने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। तो ऐसे केस में जो हमारे आर्मी पर्सनस हैं उनकी हेल्थ का ध्यान रखते हुए, उनकी समस्याओं का ध्यान रखते हुए BPCL Bharat petroleum corporation limited के द्वारा low smoke superior kerosene oil को तैयार किया गया है for the Indian army person in Jammu. ठीक है, अब बीपीसीएल का फॉर्मेशन 1952 में हुआ था, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेड ऑफिस है और वी आर गुप्ता यहाँ पर चेयरमैन आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करेंगे बेस्ट परफॉर्मिंग ग्लोबल एयरपोर्ट 2022। तो बेस्ट परफॉर्मिंग ग्लोबल एयरपोर्ट, अगर टॉप 10 एयरपोर्ट्स के बारे में बात करेंगे तो टॉप 10 में भारत के दो एयरपोर्ट्स को शामिल किया गया है। पहला है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिसकी रैंकिंग सेकंड नंबर पे है, जो कि बेंगलुरु में आपको मिलेगा। सेकंड है आपका Indira Gandhi international airport. Indira Gandhi international airport आपको कहाँ मिलेगा? दिल्ली में, जिसकी रैंकिंग आपको 7 है। ठीक है, तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है, इतनी बातें क्लियर है। अगर टॉप के बारे में बात करें, टॉप 3 एयरपोर्ट्स के बारे में बात करें तो फर्स्ट नंबर पे Tokyo Japan Haneda airport, second number पे बेंगलुरु केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और थर्ड नंबर पे सॉल्ट लेक सिटी यूएसए। ठीक है, तो इन तीन एयरपोर्ट्स के नाम याद रखने और सातवें नंबर पे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट नई दिल्ली भी है। अगली बात करते हैं केरला के मुख्यमंत्री के बारे में। केरला के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन है। उन्होंने डिक्लेयर किया है Kerala as a India first state to go fully digital in its banking services. तो केरला जो है वो भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां पर बैंकिंग सर्विसेज जो है वो पूरी तरीके से डिजिटल हैं। साथ ही साथ कुछ और फैक्ट्स मैं आपको बताती हूँ केरला राज्य के बारे में कि केरला राज्य जो है वो पहला राज्य है जिसने हमारे देश में राइट टू इंटरनेट को बेसिक फंडामेंटल राइट डिक्लेयर किया था। अब डिक्लेयर करने से कुछ नहीं हो जाता, आप अफोर्डेबल रेट में हर एक व्यक्ति को इंटरनेट भी प्रोवाइड करो तभी तो आप राइट टू इंटरनेट को यहाँ पर बोल सकते हो, डिक्लेयर कर सकते हो। तो केरला गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर केरला फाइबर ऑप्टिकल नेटवर्क पूरा बिछाया जा रहा है। ठीक है ना, लगभग 17,000 kilometre long optical fibre cable का नेटवर्क है। अगर ये पूरा सेटअप कर दिया जाएगा तो बहुत ही लो कॉस्ट पे, चीप रेट में वहाँ के लोगों को इंटरनेट फैसिलिटी दी जाएगी। तो Kerala become country first fully digital banking state. First education group of G twenty countries to meet in Chennai. G twenty देशों का पहला शिक्षा समूह चेन्नई में होगा। अब देखिए कि जी ट्वेंटी की 200 मीटिंग होनी है। अब हर मीटिंग के बारे में बार-बार डिस्कशन करना पॉसिबल नहीं हो पाता। कभी एजुकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग होगी, कभी फाइनेंस मिनिस्टर की मीटिंग होगी, आरबीआई के ग-, जो सेंट्रल बैंक्स के गवर्नर है उनकी मीटिंग होगी, कभी कल्चरल मीटिंग होगी, क्लाइमेट चेंज पे मीटिंग होगी, एनवायरनमेंट पे मीटिंग होगी। तो वैसे ही एजुकेशनल ग्रुप पे मीटिंग कहाँ हो रही है? चेन्नई में हो रही है। तो आप इस लिस्ट को थोड़ा सा ध्यान रखें कि अलग-अलग मीटिंग कहाँ कहाँ कब कब होनी है। तो जनवरी और पूरे फरवरी में कौन-कौन सी मीटिंग कहाँ कहाँ होनी है, मैंने एक सिंगल स्लाइड में आपको दे दिया है कि हेल्थ वर्किंग ग्रुप की मीटिंग तिरुवनंतपुरम में होगी 18 से 20 जनवरी, एनर्जी वर्किंग ग्रुप की मीटिंग बेंगलुरु में होगी 5 से 7 फरवरी के बीच में, environment and climate working group की मीटिंग बेंगलुरु में होगी 8 से लेकर 10 फरवरी के बीच में, कल्चरल मीटिंग आपको याद रखनी है खजुराहो में होगी मध्य प्रदेश में, ठीक है। एग्रीकल्चर वर्किंग ग्रुप की मीटिंग इंदौर में रहने वाली है, टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की मीटिंग जो है वो कच्छ में रहने वाली है। तो ये अलग-अलग मीटिंग्स हैं जो होने वाली हैं। आज की जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ मैं मानती हूँ, क्योंकि जिससे क्वेश्चन बनना की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023। अब हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है वो क्वार्टर 1, क्वार्टर 2, क्वार्टर 3 इस तरीके से रिलीज होता है। अभी क्वार्टर 1 का रिलीज हुआ है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में पांचवी बार फिफ्थ टाइम टॉप पर क्या-, कौन आया है? जापान ने टॉप किया है। फर्स्ट नंबर पे जापान है। तो जापान का जो पासपोर्ट है वो 193, अ, कंट्रीज में वीज़ा फ्री एक्सेस कर सकता है। सेकंड नंबर पे सिंगापुर और साउथ कोरिया है। थर्ड नंबर पे जर्मनी और स्पेन का नंबर है। भारत की पोजीशन जो है पह-, पिछले साल से थोड़ा सा इंप्रूव हुई है। लास्ट ईयर क्वार्टर 4 में भारत की जो पोजीशन थी वो 87 पे थी, अभी भारत की जो पोजीशन है वो 85 नंबर पर आ गई है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 क्वार्टर 1 में भारत की रैंकिंग किस नंबर पे है? 85 नंबर पे है, ठीक है। 85 नंबर पे भारत की रैंकिंग है और भारत जो है वो वीज़ा फ्री एक्सेस या ट्रेवल कर सकता है 59 कंट्रीज में। अब ये भारत की जो रैंकिंग है इसको और कौन शेयर कर रहा है, तो आप देखेंगे यहाँ पर, अ, उज्बेकिस्तान और मॉरिटानिया भारत के साथ सेम रैंकिंग को शेयर कर रहे हैं। नेक्स्ट है गोल्डन ग्लोब अवार्ड के बारे में। तो golden globe awards, golden globe award में नाटू नाटू जो सॉन्ग था आर आर मूवी का, उसे बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग अवार्ड दिया गया है, ठीक है। आइए इसके पूरे बारे में हम बात करते हैं। जो आर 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 मूवी है उसको दो अलग-अलग कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया था। एक तो उसका सॉन्ग था नॉट-, नाटू नाटू, जिसको बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए नॉमिनेट किया गया था। वहीं इस मूवी को बेस्ट पिक्चर नॉन इंग्लिश के लिए भी नॉमिनेट किया गया था। तो नाटू नाटू सॉन्ग के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड, अ, जो है आर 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 को मिल गया है। लेकिन बेस्ट पिक्चर नॉन इंग्लिश का जो अवार्ड है वो अर्जेंटीना 1985 को गया है। अब इस सॉन्ग को किसने, अ, डायरेक्ट किया है अगर हम बात करते हैं तो एम एम कीरावनी के द्वारा इस सॉन्ग को कंपोज किया गया है। ये एटीथ नंबर का, अस्सीवें नंबर के गोल्डन ग्लोब अवार्ड थे। बेस्ट फिल्म ड्रामा अवार्ड जो है फेबलमैन्स को गया है, ठीक है। वहीं best drama series house of the dragon है। आप इसके अलावा याद रख सकते हैं best motion picture non English language Argentina 1985 है। बेस्ट एक्ट्रेस आप देखेंगे यहाँ पर कैट, अ, ब्लेंसेट है और बेस्ट एक्टर की कैटेगरी में आप देखेंगे ऑस्टिन बटलर है। नेक्स्ट है जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह, इन्हें acting chief justice of Guwahati high court appoint किया गया है। सुप्रीम COURT के जो जजेस होते हैं उनकी रिटायरमेंट एज 65 साल 65 इयर्स होती है। वहीं हाई COURT के जो जजेस होते हैं उनकी रिटायरमेंट एज 62 इयर्स की होती है। तो जस्टिस के कोटेश्वर सिंह को एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाया गया है गुवाहाटी हाई COURT का। अगले पर्सन है Indian American A C Charnia, named as new chief technologist of NASA.
ठीक है, तो इंडियन अमेरिकन पर्सन है जिनका नाम है एसी चारनिया। इन्हें नया चीफ टेक्नोलॉजिस्ट ऑफ नासा बनाया गया है और इन्होंने भव्या लाल को रिप्लेस किया है। भव्या लाल जो कि इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट है, उनकी जगह जो है वो एसी चारनिया ने ली है। नासा जो है वो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, 1958 में इसका फॉर्मेशन हुआ था यूएसए में। अगली पर्सन है मनप्रीत मोनिका सिंह। ये पहली फीमेल सिख जज बन गई है यूएसए में। पहली फीमेल सिख जज बन गई है यूएसए में। इंडियन ओरिजिन है मनप्रीत मोनिका सिंह। अगले एक खिलाड़ी हैं, फुटबॉल खिलाड़ी हैं वेल्स के, जिनका नाम है गैरेथ बेल। गैरेथ बेल ने इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी और वेल्स के रहने वाले हैं। अगले जो खिलाड़ी हैं वो साउथ अफ्रीका के क्रिकेटर हैं, ऑलराउंडर क्रिकेटर हैं। ठीक है, साउथ अफ्रीकन ऑलराउंडर क्रिकेटर जिनका नाम क्या है यहाँ पर, डिविन पिटोरियास। इन्होंने भी अनाउंसमेंट कर दिया है इंटरनेशनल क्रिकेट से। इंटरनेशनल क्रिकेट से इन्होंने हालांकि अनाउंसमेंट किया है, लेकिन आईपीएल खेलेंगे। आईपीएल 2023 में ये पार्टिसिपेट करेंगे और ये सीएसके मतलब चेन्नई सुपर किंग्स की जो टीम है उसके लिए खेलेंगे। चलिए अगला अवार्ड देखेंगे, first doctor Patangrao Kadam memorial award. अब ये डॉक्टर पतंग राव जो हैं वो महाराष्ट्र के एक पॉलिटिशियन हैं, उनके नाम पर ही ये अवार्ड दिया जाता है। तो first doctor Patangrao Kadam memorial award किसे दिया गया है? तो ये अवार्ड अडर पूनावाला को दिया गया है, जो कि सीईओ है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के। ठीक है, उन्हें ये अवार्ड दिया है। इसके अलावा एक्स्ट्रा फैक्ट में आप देखेंगे प्रभु चंद्र मिश्र, इन्हें अटल सम्मान अवार्ड दिया गया था in the field of science and research twenty seventh of December 2022। अगली बात करते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम। तो पांचवा edition, fifth edition Khelo India youth game का शुरू होने वाला है thirty first December, thirty first of January से मध्य प्रदेश में। कहाँ पर हो रहा है? तो पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम शुरू हो रहा है मध्य प्रदेश में। खेलो इंडिया यूथ गेम की शुरुआत 2018 में की गई थी। ठीक है, अब जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए टॉर्च, थीम सॉन्ग और मैस्कट को लॉन्च किया है। तो यहाँ पे मैस्कट जो है वो आशा है, थीम सॉन्ग जो है वो सान ने गाया है और सॉन्ग का नाम क्या है, हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। वही टॉर्च जो है वो अमरकंटक है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पांचवें नंबर के आपके खेलो इंडिया यूथ गेम है, इसमें पहली बार काइकिंग, कैनोइंग, फेंसिंग, जो आपका तलवारबाजी वगैरह फेस्टिवल, तलवारबाजी वगैरह जो स्पोर्ट्स है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। पहला एडिशन 2018 में हुआ था। जो लेटेस्ट एडिशन था फोर्थ एडिशन, वो पंचकुला हरियाणा में हुआ था और हरियाणा विनर रहा है, महाराष्ट्र यहाँ पे रनर अप रहा है। नेक्स्ट है ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट। तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट को इनॉग्रेट किसने किया है? प्राइम मिनिस्टर मोदी ने किया है। और ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट को आयोजित किया जा रहा था मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के इंदौर में। प्रवासी भारतीय दिवस भी इंदौर में मनाया गया और ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट भी मध्य प्रदेश में मनाया गया, जिसकी डेट थी इलेवंथ और ट्वेल्थ ऑफ जनवरी। ठीक है, प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इस इन्वेस्ट को, इन्वेस्टमेंट जो इन्वेस्टर समिट है, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, उसको आयोजित किया गया है मध्य प्रदेश इंदौर में। ठीक है, इस समिट में, इस समिट में चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो कि प्रेसिडेंट ऑफ सूरीनाम है, इसके अलावा डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली जो कि प्रेसिडेंट ऑफ गयाना है, इन दोनों ने इस समिट को अटेंड किया था। अब समिट की थीम क्या है? Madhya Pradesh a future ready state. Madhya Pradesh a future ready state इसकी थीम है। अब इस पूरे समिट में एक और ख़ास बात रही है कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन पे बहुत ध्यान दिया गया। यहाँ पे जो भी समिट के लिए कंस्ट्रक्शन किया गया था उसमें पूरा तरीके से जीरो वेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए समिट का जो मैप है वो तैयार किया गया है। पंद्रह जनवरी, फिफ्टीन जनवरी आपका इंडियन आर्मी डे होता है जो कि आज है। ठीक है, तो फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है। हर साल इंडियन आर्मी डे का आयोजन नई दिल्ली में होता था। पहली बार नई दिल्ली के बाहर इंडियन आर्मी डे को सेलिब्रेट किया जा रहा है। कहाँ पर? बेंगलुरु में। तो पहली बार इंडियन आर्मी डे का सेलिब्रेशन कहाँ हो रहा है? बेंगलुरु में हो रहा है। ये सेवेंटी फिफ्थ एडिशन रहने वाला है। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हम लिथियम ट्रायंगल के बारे में। तो लिथियम ट्रायंगल यहाँ पे आप देखेंगे बोलीविया, चाइल और अर्जेंटीना, यहाँ पर लिथियम, लिथियम के डिपॉजिट पाए जाते हैं, इसलिए इसे हम लिथियम ट्रायंगल के नाम से जान, जानते हैं। तो भारत सरकार के द्वारा तीन मेंबर्स की एक टीम तैयार की गई थी। ठीक है, और तीन मेंबर्स की टीम जो है वो आपका अर्जेंटीना गई थी और वहाँ पर उन-, उन्होंने दो लिथियम के और एक कॉपर की माइन को डिस्कवर किया है। ठीक है, तो भारत ने अर्जेंटीना में दो लिथियम और एक तांबे की खान की पहचान की है साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। ठीक है, जो टीम थी उसमें एक जियोलॉजिस्ट थे जो कि मिनरल एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड के थे, फिर खानजी विदेश लिमिटेड इंडिया लिमिटेड के एक पर्सन थे और एक GSI geological survey of India के एक पर्सन थे। इस तरीके से तीन मेंबर की कमेटी यहाँ पर भेजी गई थी। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया जो है अभी टॉप पर चलता है लिथियम के प्रोडक्शन में। भारत की बात करते हैं तो भारत इंपोर्ट करता है लिथियम को। ठीक है, अर्जेंटीना की रैंकिंग जो है वो लिथियम के प्रोडक्शन में चौथे नंबर पर है। अर्जेंटीना, चाइना और बोलीविया को मिला दिया जाए तो ये लिथियम ट्रायंगल कहलाता है। नेक्स्ट है homeopathic physician and teacher doctor A K Dwivedi, इनके द्वारा एक बुक लॉन्च की गई है जिसका नाम है ह्यूमन एनाटॉमी, और इस बुक को रिलीज किसने किया है? गवर्नर ऑफ मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मग्गू भाई छगन भाई पटेल जो है वो मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं। उन्होंने एक पुस्तक को लॉन्च किया है जिसका नाम है ह्यूमन एनाटॉमी, और इस पुस्तक के ऑथर कौन है? ए के द्विवेदी जी हैं। ठीक है, अगली एक और बुक के बारे में हम बात कर लेते हैं जिस बुक को रिलीज किया है मनसुख मंडाविया, जो कि हमारे health and family welfare minister हैं। तो डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा रिसेंटली एक पुस्तक लॉन्च की गई है जिसका नाम है braving a viral storm India's COVID nineteen vaccine story. तो बेसिकली देखिए जनवरी 2021 में भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन ड्राइव की शुरुआत हुई थी, तो दो साल उस वैक्सीनेशन ड्राइव को हो गए हैं, इसलिए braving a viral storm India's COVID nineteen vaccine story को लॉन्च किया गया है मनसुख मंडाविया जी के द्वारा। इस बुक के को ऑथर कौन है? तो आप देखेंगे आशीष एंड सूरज सुधीर इस बुक के को ऑथर हैं।
चलिए अगले पर्सन के बारे में बात करते हैं, father of laparoscopic surgery in India, जिनका नाम था टेहमटन उडवालिया। इनका निधन हो गया है। तो टेहमटन उडवालिया जी को father of laparoscopic surgery in India में कहा जाता है। इन्होंने पहली बार लेप्रोस्कोपिक सर्जरी को इंट्रोड्यूस किया था भारत में 1972 में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा साइंस की फील्ड में इनके कंट्रीब्यूशन को ध्यान में रखते हुए पद्म भूषण अवार्ड 2017 में दिया गया था। वहीं पद्मश्री अवार्ड इनको 2002 में ऑलरेडी दिया जा चुका था। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये लेप्रोस्कोपिक सर्जरी क्या होती है, तो आइए मैं डायग्राम के जरिए आपको समझा देती हूँ थोड़ा सा। इसके अलावा डॉक्टर टेहमन उडवालिया जी की एक ऑटोबायोग्राफी भी है, इनकी एक बुक भी है जिसका नाम है मोर देन जस्ट सर्जरी। ठीक है, ये देखिएगा एक डिवाइस के ज़रिए यहाँ पर अगर आपको इंटरनल ऑर्गन की वीडियोग्राफी चाहिए, इंटरनल ऑर्गन को आप देखना चाहते हैं तो इस डिवाइस का उपयोग करते हैं जिसको हम लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट कहते हैं, और इसके ज़रिए फिर सर्जरी की जाती है। नेक्स्ट बात करेंगे वीर गार्जियन 2023। तो भारत और जापान के बीच की पहली ज्वाइंट एयर एक्सरसाइज कंडक्ट हो रही है जापान में। ठीक है, for the first time joint air exercise between India and Japan, Veer Guardian 2023। ठीक है, इसमें ये पूरी एक्सरसाइज 12 से लेके 26 जनवरी तक आयोजित की जाएगी। कहाँ पर? जापान में। इसमें भारत के जो है सुखोई 30, सी सेवनटीन और I L seventy eight aircraft participate करेंगे। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि सुखोई 30 को उड़ाएगा कौन? तो अवनी चतुर्वेदी। अ-, अवनी चतुर्वेदी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रही हैं जो कि सुखोई 30 को उड़ाएंगी। अवनी चतुर्वेदी भारत की पहली इंडियन वीमेन, अ, पाइट, अ, पायलट है जिन्होंने मिग ट्वेंट, अ, मिग 21 एयरक्राफ्ट को रन किया था 2018 में। इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2020 में, 2020 में इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार भी दिया गया था। नेक्स्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इंटीग्रेटेड फूड सिक्योरिटी स्कीम का नाम चेंज करके प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कर दिया गया है। ठीक है, इस प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 है उसके सभी जो बेनिफिशरीज हैं उनको इंक्लूड किया जाएगा और 2023 के लिए जो बजट डिसाइड किया गया है वो 2 लाख करोड़ रुपए का किया गया है। ठीक है, अब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो पैकेज है वो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना पैकेज कोविड नाइन्टीन के समय आया था। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इसको लॉन्च किया था। इसके अंतर्गत 5 KG per person per month food grain, rice और वीट डिस्ट्रीब्यूट किए जाते थे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बेनिफिशरीज को। नेक्स्ट है government approve incentive scheme for the promotion of RuPay debit card. तो रुपे डेबिट कार्ड और यूपीआई के प्रमोशन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इंसेंटिव स्कीम शुरू की गई है, जिसके लिए 2600 करोड़ रुपए का आउटले डिजाइन किया गया है। इसका एक ही उद्देश्य है कि भारत में डिजिटल पेमेंट सिस्टम को और भी ज़्यादा आसान और ईजी बनाना, अप्रोचेबल बनाना और लोगों तक इसको पहुंच को बढ़ाना है। ठीक है, इसके अलावा national centre for drinking water sanitation and quality, इस इंस्टीट्यूट जो कि कोलकाता में था, इसका नाम भी चेंज करके doctor Shyama Prasad Mukherjee national institute of water and sanitation कर दिया गया है। तो ये नाम भी चेंज हुआ है, आप इसे याद रखेंगे।
नेक्स्ट है World Bank predict India's economic growth to slow to 6.9% in financial year 23। तो वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो 6.9% रहेगी फाइनेंशियल ईयर 23 में। इन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी, वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी और उस रिपोर्ट का नाम क्या था? ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिपोर्ट। तो डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? World bank. इन्होंने वर्ल्ड की जीडीपी भी एज्यूम की है, इन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि जो ग्लोबल ग्रोथ रहेगी फाइनेंशियल ईयर 23 में 1.7% रहेगी, पहले इन्होंने 3% कहा था। नेक्स्ट है Which Indian public sector bank got the approval from RBI to hold special rupee vostro account for 3 bank from the Sri Lanka? तो आरबीआई ने किस बैंक को अप्रूवल दिया है कि श्रीलंका के 3 वोस्ट्रो अकाउंट को वो हैंडल करेगा? तो आंसर हो जाएगा इंडियन बैंक। आंसर क्या हो जाएगा? Indian bank. इसकी मदद से श्रीलंका जो है वो इंडियन रुपी में भारत से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर पड़े सकेगा और इसके लिए डॉलर की जरूरत नहीं पड़ेगी। India first ever coal gasification based Talcher fertilizer plant in Orissa will be ready by October 2024। तो यहाँ पर देखिएगा मनसुख मंडाविया आपको पिक्चर में दिख रहे होंगे। इन्होंने रिसेंटली अनाउंसमेंट किया है कि तालचेर जो फर्टिलाइजर प्लांट है अक्टूबर 2024 तक ऑपरेशन में आ जाएगा उड़ीसा में, और ये भारत का पहला कोल गैसिफिकेशन प्लांट है। और इस कोल गैसिफिकेशन प्लांट के जरिए भारत में फर्टिलाइजर को डेवलप किया जाएगा, जिससे हमारा जो इंपोर्ट होता है फर्टिलाइजर का, यूरिया का, जो हमारी डिपेंडेंसी है दूसरे देशों पे, वो कम हो जाएगी। ठीक है, बेसिकली कोल गैसिफिकेशन जो प्लांट होते हैं उनके जरिए सिन गैस को प्रोड्यूस किया जाता है और फिर सिन गैस के प्रोडक्शन के बाद उसका यूज़ फर्टिलाइजर या केमिकल बनाने में किया जाता है। ये जो कंस्ट्रक्शन, इसके लिए जो कॉस्ट डिसाइड की गई है वो 17,000 करोड़ रुपए की की गई है। ठीक है, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सिन गैस क्या होती है, तो सिन गैस बेसिकली, अ, मिक्सचर होता है जिसमें methane, carbon monoxide, hydrogen, carbon dioxide और वाटर वेपर होते हैं। ये बात हो रही है हॉकी के बारे में, आप यहाँ देख सकते हैं ये है वर्ल्ड की सबसे लंबी हॉकी स्टिक जिसको सेंट आर्टिस्ट के द्वारा तैयार किया गया है महानदी रिवर बेसिन में या महा, महानदी रिवर बैंक पर। ठीक है, किसने इसको तैयार किया है? सुदर्शन पटनायक। सुदर्शन पटनायक के द्वारा वर्ल्ड की लार्जेस्ट हॉकी स्टिक को तैयार किया गया है कटक उड़ीसा में महानदी रिवर के किनारे। लगभग 5000 हॉकी बॉल की मदद से 10 फीट लंबी इस हॉकी स्टिक को डिजाइन किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि उड़ीसा में हॉकी मेंस वर्ल्ड कप 2023 हो रहा है। जो सुदर्शन पटनायक जी हैं जो कि एक सैंड आर्टिस्ट हैं, इन्हें 2014 में पद्मश्री अवार्ड भी दिया जा चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे रवि कुमार एस के बारे में। रवि कुमार एस जो कि इन्फोसिस के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं, इन्हें कॉग्निजेंट का सीईओ अपॉइंट किया गया है। तो कॉग्निजेंट के सीईओ कौन बन गए हैं? रवि कुमार एस बन गए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे former union minister Sharad Yadav passed away. Sharad Yadav ji जो कि आरजेडी के लीडर थे और इनका रिलेशन भी अगर आप देखेंगे तो इनका रिलेशन मध्य प्रदेश से, बिहार से आप देख पाएंगे इनका रिलेशन, उत्तर प्रदेश से भी इनका रिलेशन आप पाएंगे। तो इनका निधन हो गया है। ठीक है, अब बात करते हैं इनके नेटिव प्लेस क्या है, मतलब ये कहाँ से बिलोंग करते थे, तो ये नर्मदापुरम डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश से बिलोंग करते थे, ठीक है। अब ये पहले ऐसे व्यक्ति रहे हैं जो तीन अलग-अलग स्टेट से एमपी रहे हैं, मतलब जिन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा और एमपी रहे हैं। शरद यादव जी मधेपुरा लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी बिहार से चार बार एमपी रहे हैं, 1991, 1996, 1999 और 2009 में। वहीं मध्य प्रदेश के जबलपुर से दो बार ये एमपी रहे हैं, 1974, 1977 में, और उत्तर प्रदेश के भी बदायूं से जो है वो एमपी रहे हैं। तो तीन अलग-अलग राज्यों से इन्होंने एमपी की तरह काम किया है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। अब कौन सा पोर्टफोलियो संभालते थे, तो ministry of textile and food processing 1989-90 में इन्होंने संभालने का काम किया है। ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। हम बात कर रहे हैं कॉप 28 के बारे में। तो कॉप 28 की जो मीटिंग हो रही है वो यूएई कंडक्ट करा रहा है। वहीं कॉप 27 कहाँ पर हुई थी, तो कॉप 27 जो है वो इजिप्ट में हुई थी, ये बात आपको पता है। कॉप की जो मीटिंग है conference of party, climate change के जो मुद्दे हैं उन पर डिस्कशन करने के लिए ये मीटिंग होती है। तो कॉप 28 का जो प्रेसिडेंट बनाया गया है वो ministry of industry and advance technology of UAE doctor Sultan Ahmed Al Jaber को बनाया गया है। तो डॉक्टर सुल्तान अहमद अल जाबिर जो हैं वो कॉप 28 के प्रेसिडेंट होंगे। इतनी चीज़ें क्लियर है। इसके अलावा सुल्तान अहमद अल जाबिर जो है करेंटली सीईओ भी हैं Abu Dhabi national oil company के। नेक्स्ट बात करेंगे डीप ओशियन मिशन के बारे में। तो डीप ओशियन मिशन के अंतर्गत सुंदरयान, अ, समुद्रयान मिशन, सॉरी, समुद्रयान मिशन के अंतर्गत तीन भारतीय लोगों को 6000 मीटर गहराई पे समुद्र की गहराई में भेजा जाएगा, जहां पे वो रिसर्च वर्क कर सके। So India to send 3 person to 6000 metre below sea level under the Samudrayaan mission, ठीक है। और इस व्हीकल का नाम क्या है? इस व्हीकल का नाम है मत्स्य 6000। मत्स्य 6000 इसका नाम है, जिसके जरिए तीन लोगों को 6000 मीटर की गहराई पे भेजा जाएगा। और इसे तैयार किसने किया है? National institute of ocean technology Chennai ने इसको तैयार किया गया है। Samudrayaan mission deep ocean mission का एक हिस्सा है और डीप ओशियन मिशन की शुरुआत मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने 2021 में की थी और जिसके लिए 4000 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है for the period of 5 years. Next है PM Narendra Modi to flag off the world longest river cruise. Prime minister Modi ji के द्वारा वाराणसी से वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज को फ्लैग ऑफ किया गया है, ठीक है। ये 51 डेज में अपनी यात्रा कवर करेगी और लगभग 3200 किलोमीटर के डिस्टेंस को कवर करेगी। ये जो क्रूज है गंगा रिवर पे चलेगी और अलग-अलग 27 रिवर्स को भी कवर करेगी। बांग्लादेश तक एक क्रूज जाएगी, वाराणसी से असम चलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा Sur Sarita symphony of Ganga festival का ऑर्गेनाइ-, ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है। इसी में आपने जो है वो गंगा विलास क्रूज को भी लॉन्च किया है। गंगा जो गंगा आपकी विलास क्रूज है वो उत्तर प्रदेश, बिहार, बांग्लादेश, असम में 51 डेज की यात्रा को कंप्लीट करेगी।
नेक्स्ट बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन स्कूल्स के बारे में। तो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंसमेंट किया है कि लगातार जब सेंसस कराई गई ऑस्ट्रेलिया में तो पाया गया लगभग two lakh thirty nine thousand जो फैमिलीज़ है वो पंजाबी लैंग्वेज का यूज़ करती है, इसलिए जो स्कूल है उनमें पंजाबी लैंग्वेज को भी पढ़ाया जाएगा। इसके पहले 2021 में तमिल, हिंदी, कोरियन लैंग्वेज को भी ऑस्ट्रेलिया की स्कूलों में इंट्रोड्यूस किया गया था। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा है, डॉलर करेंसी है, एंटनी अल्बनीज प्रेसिडेंट है। अब बात करते हैं फ्रांस के बारे में। फ्रांस की गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया है कि जो रिटायरमेंट एज है उसको 62 से एक्सटेंड करके 64 कर दिया जाएगा बाय द 2030। तो 2030 तक फ्रांस की गवर्नमेंट जो रिटायरमेंट की एज है वो 62 साल से बढ़ाकर 64 साल कर देगी। ये जो दिख रही हैं ये आपको फ्रांस की प्राइम मिनिस्टर दिखेंगी एलिजाबेथ बॉर्न, और वहीं प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है आईसीजी। आईसीजी क्या होता है? Indian coastal guard ship. Kamla Devi last vessel of FPV series commissioned. तो यहाँ पर देखिएगा फास्ट पेट्रोलिंग वेसल है कमला देवी, इसे इंडियन कोस्टल गार्ड को दिया गया है, कमीशन किया गया है कोलकाता में। इसको तैयार जो है वो G R S C garden reach ship, ship builder engineers के द्वारा इसको तैयार किया गया है। इसके अलावा जी आर एस सी के द्वारा एम वी मा मीसा को भी तैयार किया गया है, जो कि एक कार्गो के साथ साथ एक पैसेंजर क्रूज है, एक शिप है, और इसको एक्सपोर्ट किया जा रहा है कहाँ पर? पहली लैटिन अमेरिकन कंट्री गुयाना में। तो आप उस बात को भी याद रखेंगे। आप देख सकते हैं ये है गुयाना। तो ये आज के हमारे पूरे हफ्ते के जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स थे वो मैंने डिस्कस करने की कोशिश की है। आइए अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के द्वारा national genome editing and training centre को कहाँ पर उद्घाटन किया गया? तो आंसर हो जाएगा पंजाब में। सही आंसर हो जाएगा option number 1। Former captain of the women's Australian cricket team Belinda Clark bronze statues unveil in which stadium? किस स्टेडियम में इनका स्टैच्यू अनवील किया गया है? आंसर हो जाएगा Sydney cricket ground, option C. Which state house the world first palm leaf manuscript museum? World का पहला पांडुलिपि म्यूजियम किसने तैयार किया है? तो केरला ने, ऑप्शन बी। अगला है India surpass Japan in world ranking of automobile market, what is the rank of India now? तो इंडिया की रैंकिंग थर्ड नंबर पे पहुंच गई है, जापान की रैंकिंग चौथे नंबर पे पहुंच गई है। What's the name of first Kashmiri Jnanpith awardee who died recently? Kashmir के पहले व्यक्ति जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था वो थे रहमन राही, जिनका निधन हो गया है। Option C is the right answer. Which Indian athlete has won the under 15 British Open squash title recently? तो नई दिल्ली की अनाहत सिंह ने under 15 British Open squash title को अपने नाम किया है। For many, uh, how many rupees RBI will issue the sovereign green bonds? तो यहाँ पे ग्रीन बॉन्ड्स के लिए आरबीआई दो अलग-अलग बैचेस में एट एट थाउजेंड मतलब 16,000 करोड़ रुपीस के ग्रीन बॉन्ड इशू करने वाला है। नेक्स्ट है सीईओ पेटीएम पेमेंट बैंक के कौन बन गए हैं? तो आंसर हो जाएगा Surinder Chawla ji, option D is the right answer. Okay, सेवेंटी फिफ्थ आर्मी डे कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? तो पहली बार फॉर द फर्स्ट टाइम बेंगलुरु में, option C. In which state will PM Modi inaugurate the twenty six national youth festival? तो नेशनल यूथ फेस्टिवल कर्नाटका में मनाया जा रहा है, option A is the right answer. अंत में दो क्वेश्चंस हैं, तो आपको दोनों क्वेश्चंस के आंसर अपने स्कोर के साथ हमें देने हैं। पहला क्वेश्चन है फेमस फुटबॉलर ग्रेथ फ्रैंक, जिन्होंने रिसेंटली इंटरनेशनल फुटबॉल से रिटायरमेंट लिया है, वो किस देश से बिलोंग करते थे? अगली बात हो जाएगी यहाँ पे ड्वेन प्रिटोरियस, जिन्होंने ऑलराउंडर थे, क्रिकेटर थे, इन्होंने भी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है, रिटायरमेंट ले लिया है, ये किस देश से बिलोंग करते थे? दोनों प्रश्नों का आंसर आप हमें कमेंट में दीजिएगा, सही आंसर भी मैं आपको वहीं पर रिप्लाई कर दूंगी। इसके अलावा बर्निंग इशू देखना नहीं भूलेंगे Parcham वॉल्यूम 2 पे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, take care and bye bye.